दिन बदल गए हो, साल बदल गए हो, भले ही कारे काल बदल गए हो, लेकिन नहीं बदला है, तो प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का देश को आत्म निर्भर बनाने का सपना मोदी सरकार की मेकिन इंडिया के लिए अथक कोशिशों का ही नतीजा है कि अब भारत में ही अपने कार खाने लगाकर चीजों का यहीं निर्मार करना चाहती हैं विदेशी कमपनिया इसी अभियान के तहट चार से पाँच विदेशी कमपनियों ने बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने में इस्तिमाल होने वाले कच्चे माल का कार खाना भारत में ही लगाने की इच्छा जताई है बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने वाली भारतिय कमपनियां कम कीमत की वज़े से चीन से कच्चे माल का आयात करती है लेकिन मेकेन इंडिया के तहट भारत सरकार की कोशिशों के बाद अब उन विदेशी कमपनियों ने सेना के लिए बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने में लगने वाले कच्चे माल का उत्पादन करने के लिए भारत में ही अपनी फैक्टरी इस्थापित करने की बात कही है भारतिय सशस्त्र बनों को तीन लाग से ज्यादा बुलेट प्रूफ जैक्टों की जरूरत होगी जिनके लिए कच्चे माल का निर्मान जब भारत में ही किया जाएगा तो देश की आत्म निर्भरता बढ़ेगी साथ ही साथ रोजगार के अवसर भी पैदा होंगी